दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बिहार में जो शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया चल रही है, डॉक्यूमेंट verification के समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। अगर आप अदर स्टेट से हैं या फिर बिहार से हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। कट ऑफ को लेकर के अभी संशय की स्थिति बनी हुई है। बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि आखिर कितने नंबर हमारे हों तो हम अपने आप को सेफ समझें और डॉक्यूमेंट verification के लिए जाएं। तो कट ऑफ को लेकर के हमने वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में पहले कमेंट में मिल जाएगा, क्लिक करके देख लीजिएगा। 22 से 25 सितंबर तक PRIMARY का result घोषित हो जाएगा। बीएड का result आएगा या नहीं आएगा इसको लेकर के अभी संशय की स्थिति है। शिक्षा विभाग और bpsc की मीटिंग होने के बाद कंफर्म हो जाएगा कि बीएड को लेकर के ये क्या रुख अपना रहे हैं। शिक्षा विभाग से bpsc ने मांगा फाइनल सुझाव। अभी तक जो जानकारी है उसके हिसाब से सिर्फ डीएलएड अभ्यर्थियों का result पहले जारी किया जाएगा। सीटों के एवज में 75% result देने की तैयारी है। यहां पर अगर हम बात करें डॉक्यूमेंट आपके पास कौन-कौन से होने चाहिए, उससे पहले यह भी आपको जानना होगा कि डॉक्यूमेंट verification की प्रक्रिया शुरू कब से हो रही है। देखिए, जैसा कि आप सबको पता होगा कि कक्षा 9, 10, 11, 12 के डॉक्यूमेंट verification की प्रक्रिया चल रही है और ये प्रक्रिया संभवतः 13 से 14 सितंबर तक कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद 3 से 4 दिनों में आपका जो पीआरटी के लिए है डॉक्यूमेंट verification वो शुरू हो जाएगा। यानी अगर हम एक नॉर्मल डेट मान करके चलें तो 15 सितंबर के आसपास 15, 16, 17 में पीआरटी का डॉक्यूमेंट verification स्टार्ट हो जाएगा। तो आपके पास डॉक्यूमेंट क्या-क्या होने चाहिए, यहाँ पर उनकी कुछ लिस्ट जो bpsc के द्वारा कक्षा 9, 10, 11, 12 के लिए जारी की गई थी उसी के आधार पर हम समझते हैं। बेसिक चीजें आपके पास होनी चाहिए और यहाँ पर दो फोटो, शुरुआत में आप कुछ चीजों और देख लीजिएगा। यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट्स आप तैयार करेंगे उसके आपको दो सेट बनाने होंगे। I think एक सेट bpsc के पास रहेगा रिकॉर्ड के लिए और एक सेट आपका शिक्षा विभाग के पास रहेगा, इसलिए दो सेट आपको बनाने होंगे। और दो सेट में क्या होगा, आपको साथ-साथ दो फोटो भी आपको रखनी है, ठीक है। दो सेट के साथ-साथ आपको कुछ फोटोज भी साथ में रखनी है, उनकी आवश्यकता पड़ सकती है। कहा जा रहा है जो आप डॉक्यूमेंट्स रखेंगे उसके साथ-साथ ऑनलाइन आवेदन करते समय जो आपने प्रिंट आउट निकाला होगा उसकी भी आपको फोटोकॉपी की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो आप अगर आपके पास वो नहीं है प्रिंट आउट ऑनलाइन आवेदन करते समय जो आपको मिला था साइबर कैफे से या नहीं है, तो आप अभी भी वेबसाइट पर जाकर के यूज़र आईडी और पासवर्ड एंटर करके वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आइए देखते हैं क्या कहा जा रहा है।
दस्तावेज सत्यापन की सूचना के आलोक में निर्धारित तिथि को अभ्यर्थी स्वयं उपस्थित होकर अपने साथ सभी मूल प्रमाण पत्र मूल प्रमाण पत्र लेकर के जाने हैं, अभी ये जमा नहीं होंगे, ठीक है, जमा आपके होंगे जो आप दो सेट बना करके ले जाएंगे वो जमा होंगे। नवीनतम पासपोर्ट साइज रंगीन फोटो दो, दो कह रहे हैं, चार पांच लेके जाइएगा। ऑनलाइन आवेदन प्रवेश पत्र, ऑनलाइन आवेदन करते समय जो प्रिंट आउट निकला था उसकी दो कॉपी, प्रवेश पत्र यानी एडमिट कार्ड और सभी प्रमाण पत्र के दो सेट आपको यहाँ पर उपलब्ध कराने होंगे। क्या क्या चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, तो सबसे पहले यहाँ पर आजकल कोई भी आप काम करें सबसे पहले ज़रूरी होता है आधार कार्ड। और जिन लोगों ने आधार कार्ड से नहीं फॉर्म भरा था, कुछ और लगाया था, तो वो अपना डॉक्यूमेंट साथ में रखिएगा, ठीक है। तो ओरिजिनल तो आपके पास होना चाहिए, साथ साथ इसकी दो फोटोकॉपी, हम तो कह रहे हैं एक एक्स्ट्रा सेट बना लीजिएगा, ज़रूरत पड़ सकती है, वो बाद में आपका कहीं ना कहीं काम आ जाएगा, ठीक है। तो आधार और इनमें से कोई एक आधार की फोटोकॉपी, और अगर आप बिहार से हैं तो यहाँ पर आरक्षण से संबंधित और दिव्यांगता से संबंधित सर्टिफिकेट की ज़रूरत होगी। यदि आप किसी अन्य राज्य से हैं, उत्तर प्रदेश, झारखंड, राजस्थान इत्यादि से, तो वहाँ पर आपको किसी भी प्रकार के आरक्षण के सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि आरक्षण का लाभ आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। और निवास की भी ज़रूरत उन्हीं को पड़ेगी जो बिहार के लोग हैं, बिहार के कैंडिडेट हैं उन्हीं को। तो यहाँ पर अगर आप अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो सबसे पहले आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, सीटेट पेपर वन, आठवें पॉइंट में देखिएगा, सीटेट पेपर वन का मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों ही होने चाहिए। अगर आपके पास नहीं है, कहीं भी आपको कार्यालय में लेने जाने की आवश्यकता नहीं है। डिजी लॉकर नाम का एक ऐप है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, प्ले स्टोर में उपलब्ध है, इंस्टॉल करिए, Aadhaar number, mobile number enter करके अपनी आईडी बनाइए, वहाँ से आप डाउनलोड कर पाएंगे। कैसे आपको डाउनलोड करना है उस पर भी हमने वीडियो बनाया है, आप देख सकते हैं। अब बात करेंगे यहाँ पर सीटेट की बात हो गई, इसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पर जन्म तिथि प्रमाण पत्र। अब अगर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो हाई स्कूल का जो आपका सर्टिफिकेट है उस पर डेट ऑफ बर्थ होती है वही आपका मान्य होगा। तो टेंथ का मार्कशीट और सर्टिफिकेट अगर आपके पास दोनों एक में है तब भी कोई दिक्कत नहीं, अलग अलग है तब भी कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद हम बात करेंगे ट्वेल्थ, ठीक है, ट्वेल्थ की भी आपके पास मार्कशीट और सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके बाद शैक्षणिक योग्यता में आपके पास ग्रेजुएशन में जो भी आपने किया है, बीए, बीकॉम या जो भी आपने किया है वो आपके पास तीनों ईयर का, तीन साल का ग्रेजुएशन होता है तो तीनों ईयर का आपके पास उसकी मार्कशीट होनी चाहिए। और उसकी अगर डिग्री अप्लाई आपने नहीं किया है, डिग्री आपके पास नहीं है तो डिग्री ज़रूर आप उसको निकलवा लीजिएगा, ठीक है। ऑनलाइन तरीके से भी आप आवेदन कर सकते हैं, अलग अलग यूनिवर्सिटी में कुछ अलग अलग नियम हो सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने कॉलेज में जाकर के पता करना है कि डिग्री किस प्रक्रिया के माध्यम से मिलती है।
इसके अलावा हम बात करें शैक्षणिक योग्यता की बात हो गई, फिर आपका चाहिए यहाँ पर डीएलएड की, ठीक है। डीएलएड की मार्कशीट अगर सेमेस्टर वाइज है तो चारों सेमेस्टर की मार्कशीट, ठीक है, और उसका सर्टिफिकेट, ये भी आपको अपने कॉलेज से संबंधित विभाग से पता करना होगा, ठीक है। अगर ओरिजिनल नहीं मिल पा रहा है, मान लिया बहुत सारे लोगों का रिजल्ट अभी हाल ही में आने वाला है डीएलएड का, मार्कशीट नहीं है, तो इंटरनेट वाली जो है वो होनी चाहिए, ठीक है। तो ये बात हो गई डीएलएड की। इसके बाद अगर हम बात करें प्रोविजनल सर्टिफिकेट अगर आप बनवा रहे हैं डिग्री का, तो वो उसकी वैलिडिटी जो होती है छः माह की होती है, तो आप दोबारा से अप्लाई कर दीजिएगा ताकि वो एक्सपायर ना हो, मतलब ख़राब ना हो, जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट हो वो वहाँ पर मान्य हो जाए। अदर स्टेट से हैं तो थोड़ा सा आपको अच्छे से प्रिपेयर होके जाना है, क्योंकि काफ़ी डिस्टेंस है, जाने आने में भी बहुत पैसा खर्च होता है, टाइम भी ख़राब होता है और थोड़ा सा परेशानी होती है। ये बात हो गई। तो यहाँ पर आपने ये समझा कि आपके पास क्या क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। Basically Aadhaar card, CTET paper one, marksheet और सर्टिफिकेट, टेंथ से लेकर के टेंथ, ट्वेल्थ, इसके बाद ग्रेजुएशन, फिर डीएलएड, इन सब की मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों ही होने चाहिए। इसके दो सेट आपको बना लेने हैं, स्वप्रमाणित यानी अपने हस्ताक्षर कर लेने हैं, वैसे ही अपने हस्ताक्षर करिएगा जैसे अपने फॉर्म भरते समय आपने किया था, ठीक है। ये चीज़ें करनी। बाकी जैसे ही BPSC प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की नोटिस जारी करेगा, वो फिर से एक बार लिस्ट जारी करेगा और उम्मीद करते हैं कि वो अदर स्टेट के लिए भी चीज़ें क्लियर कर देंगे। अभी एक डाउट जो है बच्चों को बहुत सारा बना हुआ है, ठीक है, क्योंकि कई यूट्यूब चैनल की तरफ से ये बताया जा रहा है कि सीटेट क्वालिफाई होना चाहिए। अगर हम बात करें सीटेट के लिए, सीटेट को लेकर के, तो सीटेट में कितने नंबर पे क्वालिफाई माना जाता है? नब्बे मार्क्स पर। और अदर कैंडिडेट जो होते हैं जिनको आरक्षण का लाभ नहीं मिलता है, ठीक है, वो नब्बे पे क्वालिफाई होते हैं और जिनको आरक्षण का लाभ मिलता है वो बयासी पर क्वालिफाई होते हैं। तो अभी संशय की स्थिति ये बनी हुई है, अगर आप देखेंगे तो ये भी कहा जा रहा है कि अदर स्टेट में आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। अगर उस हिसाब से देखें तो नब्बे अंक, नब्बे मार्क्स आपके पास होने चाहिए सीटेट में, अदर स्टेट से हैं तो भी। बट इस संबंध में अगर BPSC या शिक्षा जो इसका शिक्षा आयोग है अगर कुछ क्लियर कर दे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। हालांकि महिलाओं के संदर्भ में इन्होंने नोटिस जारी किया था कि वो पासिंग मार्क्स को कम कर चुके हैं सीटेट को लेकर के। अब इस सम, इस संबंध में अगर कोई महत्वपूर्ण अपडेट आएगी तो हम सूचित करेंगे। इसके अलावा अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। रिजल्ट को लेकर के हमने आपको बता दिया है, कट ऑफ को लेकर के यहाँ पर एक वीडियो बन करके आ रहा है, कट ऑफ का आप वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ।